इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
एलना फेस वॉश को त्वचा से अतिरिक्त तेल, गंदगी और विषाक्त पदार्थों को हटाने की सुविधा के लिए डिज़ाइन किया गया है। मौजूद तत्वों में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी एजिंग और रोगाणुरोधी गुण होते हैं। ये चमकदार और स्वस्थ त्वचा को बढ़ावा देता है। इसके अलावा ये छह अलग अलग प्रकारों में आता है, जैसे केसर चंदन, नीम, पपीता अंगूर, सक्रिय चारकोल, शहतूत सेब, नींबू खुबानी। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, केसर चंदन त्वचा का रंग हल्का करने में मदद करता है और त्वचा में चमकदार चमक लाता है। ये त्वचा को यूवी किरणों से बचाने में मदद करता है। इसके अलावा यह मुहासे पैदा करने वाले बैक्टीरिया से लड़ने में सहायता करता है। दो, नीम दाग धब्बों को हल्का करने और मुहासों को रोकने में मदद करता है। ये त्वचा को नमीयुक्त रखने में मदद करता है। तीन, पपीता अंगूर गंदगी, अतिरिक्त तेल और विषाक्त पदार्थों से छुटकारा पाने में मदद करता है। इसका उद्देश्य त्वचा को पोषण और मॉइस्चराइज करना है। इसके अलावा इसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटी एजिंग और रोगाणुरोधी गुण शामिल हैं। चार, एक्टिवेटेड चारकोल मृत त्वचा कोशिकाओं को हटाने में मदद करता है। यह अतिरिक्त तेल को हटाने में मदद करता है और त्वचा को डिटॉक्सीफाई भी करता है। पाँच, शहतूत सेब में त्वचा को निखारने वाले गुण होते हैं। ये त्वचा को सूरज की क्षति और त्वचा की सूजन से बचाने में मदद करता है। छह, नींबू खुबानी चमकदार त्वचा को बढ़ावा देता है। ये त्वचा को गहराई से साफ करने और कोलेजन उत्पादन को बढ़ाने में सहायता करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।